प्रदेश का दूसरा बड़ा सहर होने की कारण बिलासपूर में कई संभाव ना है तो उतनी ही चुनोतिया भी है जिसे मेयर और उनकी नई टीम को पूरा करना है आज हम अपने खास पेशकश के जरिये इनी संभावनाओं और चुनोतियों पर बात करेंगे तो आइए शुरू करते हैं अपने खास पेशकश की लंबे अरसे बाद पूर्ण बहुमत के साथ प्रदेश, शहर और बिलासपूर नगरिगं में कॉंग्रिस सत्ता में है शहर विकास के लिए जनता ने कॉंग्रिस पे भरोसा जिताया है जो जनाधार जनता का मिला है उससे नई शहर सरकार की चुनोतियां और जिमिदारियां दोनों बढ़ गई है प्रदेश का दूसरा बड़ा प्रमुक्ष शहर होने के कारण निगम की नई सरकार से जनता की अपेक्षाएं भी बहुत है बिलासपूर अब तक विकास में पिछ्रा हुआ है मूलभू सविधाओं से लेकर कई बड़ी योजनाएं अब तक शहर के लिए अपेक्षित है मुद्दो की बात करें तो पेजल, सडक, नाली, पार्क, साफ सफाई जैसी मूलभूत और अरपा, सीवरेश, ट्रेफिक पार्किंग, परेवरन शहर के प्रमुक्ष मुद्दे है जिस पर काम होना बहुत सरूरी है यही नहीं, निगम में शामिल नए जुड़ी ग्रामिर शेत्रों को भी सबसे पहले मूल भूस विधाउस जोडने की चुनावती है पहले तो जल इसतर है, वाटार हर्वेस्टिंग ये सब और अरपा पे जल इसतर बढ़ेगा तो आने वाले गर्मी अभी से सुरू हो गया है कि पानी की समस्या नहीं रहे और दूसरे परिया वरन जितना पेड़ पहुजे हरी के प्रेज़ी ध्यान देंगे तो इहां का टेमप्रेचर भी डाउन रहा बिलासपूर नगर में प्रमुक समस्या है पानी निकासी का सीवरेच का जो चार सव करोड रूपया का जो जनता का पैसा लगा है और वो काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है पिछली सरकारों में वो अब व्यवस्थित है उसको सु व्यवस्थित किया जाए 15 ग्राम पंचा है तो कभी एरिया को सामिल करते हुए सीवरेच को ठीक से उसको व्यवस्थित किया जाए यह बहुत बड़ा समस्या है विलासपूर का नगर निकान विलासपूर में सबसे प्रमुक जो समस्या है वो पेजल संकट का है और निशी तुर पर जो नई टीम अभी चुनाओ जी जगाने की विवस्था करें और आने वाले समय में जो गर्मी आने वाली है उस समय चौक चरहे पर पीने की पानी की समुचित विवस्था करवाएं और साथ में जगा जगा चौक चरहे पर सौचाले की विवस्था करवाएं जिससे की सहर और नगर हमारा साथ सुत्रा बना रहे आप सभी पार्सद महदाय और उनके जो सब्मंदित साथी गड़ा उनसे ही निवेदन है कि अपने अपने छेत्र पर विसेश कारे करें और विसेश तरुपे परिया वरण जल और सोचायलाई के लिए अत्रिक्त समय देकर कारे करें वसे समस्या तो बहुत सारी है पर अर्पा नदी की जो समस्या है यह सबसे बड़ी समस्या है क्योंकि जो गिरता हुआ जलिस्तर है उसको बरकरार रखने के लिए उसको सही रखने के लिए अर्पा नदी में बारो मासी पानी होना ज़रूरी है जिसका प्रयास हम अर्पा महिय अर्पा नदी में काम करता हुआ कोई निगम का या कोई आलादीकारी नहीं दिखाए। बस पेपर में और कागची करवाही में ही अर्पा की विकास हो रही है। शहर की जंता से जब हमने शहर की प्रात्मिक दाउं को लेकर बात की तो हर वर्ग ने प्रमुख तोर पर शहर में पेजल, अर्पा नदी, सड़क, पार्किंग, ड्रेने सिस्ट्रम, स्थिक्षा, स्वास्थ, परियवरन और साफ सफाई की मुद्दे को सबसे आगे रखा। लगातार गिरते जलिस्तर की कारण पेजल संकर शहर की सबसे बड़ी समस्या बन कर सामनी आई है, अर्पा की बधाली जिसका एक प्रमुख कारण है ड्रेनेश की समूचित विवस्था नहीं होनी की कारण नालू का पानी एरपा को प्रदूशत कर रहा है, सडकों का मेंटेनेंस भी शहर की प्राथमिक्ता में है, शहर की जादतर सडकें बधाल है, ट्रेफिक और पार्किंग विकसे शहर की एक और बड़ी समस्या है, प्रम प्रिकरन का सबसे जादा असर परियावरन पर पड़ा है, जिस पर भी विशार करने की आवशक्ता है, स्वास्थ और सिक्षा व्यवस्थाओं पर भी जनता आमूल चूल परिवर्तन चाहती है, साफ सफाई की कमी शहर की सूरत बिगार रही है, तमाम मुद्दों को जनता प्रात्मिक्ता में रखा है, जनता चाहती है कि नई शहर सरकार भी प्रात्मिक्ता में रख कर इन पर काम करें। बड़ी समस्या है, किसी भी चौक्चा रहे में आप चले जाएए, व्यक्ति जाम से परसान हो जाता है, सुबह 10 बजे और साम के 5-6 बजे, यह विसेश समय होता है, जब ट्रिफिक की विवस्था पूरा जाम हो जाता है, जितने पूल सहर के वो जाम हो जाते है, इस समस्या है, तो उसको विवस्थित रूफ से एक बार में ठीक करें, उसकी लिए दो बारा कम सिकम 50 साल तक ना सोचना पड़े, अभी मैंने सरकंडा में एक थाने के बाजू में देखा है, दो पानी टंकी एक साथ बनी है, या तो बड़ी पानी टंकी बनाना था, एक के पैस की है, जैसे अनने सहरों में मल्टी लेवल पारकिंग की विवस्था की गई है, वैसे ही सहर की बीच बीचों बीच ये जो मार्केट है, या आस बास की बीचों उत्रें, वहार ट्रैफिक और पारकिंग की अच्छी-कासी विवस्था करने की आउ सकता है, साथ ही साफ पानी पीने की विवस्था, सवचाले की विवस्था, कमरे साब सुत्र रहने की विवस्था, फरनीचर अच्छे होना चाहिए और इसके साथ-साथ थोड़ा गुरुजनों का की ड्यूटी पर भी विवस्था ठीक देनी चाहिए शहरी दावा खाना है गांधी चोक में है और कई महलों में उनकी सुर्वात थोड़ी सी की जाए जैसे बहतर स्वास्त सुईधा मिल सके और हर वारगों को मिल सके गरीब वारगों जो गरीब और निधान है उनको मिल सके जनता की प्रात्मिक्ताओं के बाद नई रिगम सरकार और मेयर से जब हमने शहर को लेकर उनकी प्रात्मिक्ता पर बात की तो उन्होंने जनता की प्रात्मिक्ताओं के आधार पर ही अपनी प्रात्मिक्ताओं तै करने की बात कही है उन्होंने बताए कि अर्पा का समवर्धन उनकी पहली प्रात्मिक्ता में है सरकार ने अर्पा के समवर्धन के लिए दो चेक डेम बनाने स्विकृति दी है जिससे अर्पा को 12 महीने जीवीत रखा जा सकेगा नालो का पानी अर्पा में ना जाए इसे लेकर भी प्लान तयार किये जा रही है ट्रेफिक और पार्किंग को लेकर भी मेर ने प्रात्मिक्ता तै कर रखी है नए नए शेत्रों में मार्के डेवलप करने की कोशिश होगी ताकि शहर में ट्रेफिक कर दबाव कम हो साथी अर्पा के दोनों किनारे चरग बना कर भी ट्रेफिक कंट्रोल किया जाएगा मल्टी लेवल पार्किंग की योजना भी प्रात्मिक्ता में है शहर में पार्क की कमी को देखते वे एक बड़े पार्क का निर्मान भी इधी में से एक है आपने बिलासपूर की जनता को सुना कि बिलासपूर के नए मेर के लिए शहर के लिए उनकी क्या प्रात्मिक्ता हैं अब बात नए मेर को लेकर है कि उनकी क्या प्रात्मिक्ता हैं सहर को लेकर हमारे साथ मौजूद है है रामशन यादो जी महपाउर हूंसे ही बात करते हैं कि आखिर उन्होंने क्या प्रात्मिक्ता सहर कर ले ट्य की हैं रामशन जी एक लंबे रशुए बाद निघंव में यहां पर आप महापऊर अभी बने हैं तो क्या कुछ कुछ प्रात्मिक्ता हैं आपने तय की हैं निगम को लेकर सबसे पहली बात तो बिलासपूर सहर में अर्पा नदी जीवन दाइनी नदी है जिसके समर्धन के लिए प्रथम प्रात्मिक्ता होगी उसके लिए राजय सरकार से दो एनिकट की स्विक्रिति मिल गई है और वो काम अधिस सीग्र सुरू होने जा रहा है और जो उस पे नदी में पूरे सहर के जो गंदा पानी जाता है उसको रोक करके आगे ले जाकर के सुद्ध करने का काम करने को हम लोग अभी प्रात्मिक्ता हैं आप देखते हैं अगर प्रमुख पांच प्रात्मिक्ताओं की बात करे जो आने वाले पांच साल में आप उन उन काम को प्रात्मिक्ता से करना चाहेंंगे वसे कुछ अपने तय चीना-कित थी हैं दूसरी प्रात्मिक्ता यह यह है कि जो वर्तमान में ग्रामी डंचल सामिल हुए है आज मैं सिर्गिटी का दवरा किया था 10, 11, 12, 3 वाट का वहाँ पर जो इस सिती है बहुत ही दैनी है वहाँ पानी की समस्या है रोट की समस्या है, नाली की समस्या है चुकि शहर लंबे समय से नगर निगम है इसलिए वहाँ कुछ स्विधाय तो है लेकिन ग्रामी डंचल जो अभी अर्तमान में जुड़ा है चाहे वो सिर्गिटी हो, चाहे सकरी हो, चाहे कोनी हो, चाहे देवरी खुर्दो ये सभी जगा मूल भी स्विधाय भी उपलब्द नहीं है वो प्रसम प्राद्मिक्ता में आएगा कई योजनाए अधूरी है इसको लेकर कैसे प्रयास होगा आगे उसी के लिए कल पहली बार मैं अगर निगम के सब कर्मचारियों का बैठक उलाया हूँ चुकि अभी तीन दिन हुआ है पहली बार कल बैठक होगी उस बैठक में जितने भी पेंड़ी काम है जो काम सुरू है जो बंध है उन सभी के विशाय में वेस्तित जानकाली अलग-अलग विभास से प्राप्त करूँगा उसके उपरांद फिर उसमें काम करने के दिशा में कारे करूँगा जो प्राथमिता आपने तै की है कितनी चुनोतियां आप देखते हैं उन कामों को लेकर कितनी चुनोतियां सामने हैं आपके चुनोतियां तो बहुत है और कठी चुनोतियां लेकिन राजे सरकार कांग्रेस का है मेरे को मेरे मुख्य मंत्री को पर भरोशा है उज दिन सपर्ग्राण में आये थे तो उन्होंने कहा है कि अर्पा के शमर्धन के लिए पैसे की कमी नहीं होगी इसलिए मैं पूरा विश्वास के साथ बोल सकता हूं कि कांग्रेस की सरकार है और जनता के हित में काम करने के हूं हमने ब deposit को साथ बोल और बाभार मुद्द व करने के लिएक हैं और खुए को हुरे जो अभी अब ऊवर्कों के लिए तैभ डाब हैं उसको बहु को नेकित में की प्लान के भागे हो हैं दी नी सड़के जो अभी खराब हो गई हैं उनको हम जल्दी से जल्दी गड़ों को पटवाएंगे और सड़कों को बनवाएंगे एक बड़ी जो डिमांड उठी है कि स्वास्त को लेकर कि यहां पर स्वास्त की जो सुईधा है वो बहतर नहों और जन्ता यह चाहती कि वार्डो में में अगर कुछ ऐसी व्यवस्था हो जो प्रात्मी कूप चार हो सके तो इस भी स्वास्त के जिसा में कुछ आपने सोचा है कि हमारे नगर निगम को अलग से सेट एप है सवास्त के विश्णा में कमला उस्धाला है चाटीडी नी में है उन इतने फी अस्पिताल नगर प्राइवेट इसकूल में अभी जो नगर निगम के जितने एस्कूल है, लाल बहादूर है, देवकी नंदर है, मगरपारा एस्कूल है, लाला राजपातरा एस्कूल है, उसमें इस्टुडेंटों की संख्या दिनो दिन घटती जा रहे है, वो चिंता कविशा है, उसमें तो उसमें प्रेक्टिकल के तोर पर अपन प्रयास करेंगे, कि क्यों न ऐसा कुछ किया जाए, कि जो प्राइवेट इस्कूल है, प्राइवेट संस्थान है, उसके तुलना में हम भी वही सिक्षा अपने नगर निगम के इस्कूलों से प्रदान करें, ताकि आने वाले समय में हमारे इस्कूल की जो संख्या घट रही है, वो दूसरे इस्कूल में जो जाने वाले बच्चे हैं, वो नगर निगम के इस्कूले पढ़ने के लिए आकरसित हो, सडक और ड्रेनेज, ये भी एक बड़ी समस्या है लोगों के लिए, वो चाहते हैं कि इस पर नई सरकार क कुछ काम करें, तो इसको लेकर भी कुछ प्रयास होंगे आपके तरफ से, पूरा प्रयास होंगे, सडक को हम लोग बनाएंगे, और अच्छे से बनाएंगे, ड्रेनेज की समस्या सहर में है, उसमें भी ध्यान दे रहे हैं, दोनों तरफ नाली जब बन जाएगा, नदी के क पानी है, दोनों अलग हो जाएगा, तो सभाविक है कि जो फ्लो रुगता है, वो आटोमेटिक फ्लो बढ़ेगा, तो पानी की जो भरने की समझ से है, वो कहीं ने कहीं दूर होगी, विलासपूर की जनता की प्रास्मिक्ता ये भी है कि निगम में जो काम हो, वो देखो, हर व्यक्ति जो नगरनिगा में बैठता है, उसका अपना सोच, अपना सूज, अपना बूज होता है, अपना कार करने की सैलिव होती है, मैं ऐसा कोई भी काम नहीं करूंगा, जो अन प्लान्ट हो, मैं उन लोगों से बातचीत करूंगा, जो लोग उस छेत्र में ए चाहिए किसी भी चीज का हो, जब हम प्लान बनाएंगे तो उसमें एक्सपर्ट लोगों के द्वारा सुझाव आएगा, उस सुझाव में अधिकारियों के साथ बात चीत करके उसको हल करेंगे, तब ही लंबे समय के लिए एक अच्छा प्लान बन सकेगा, ऐसा मेरा मानना ह आखिर में रामशन जी तमाम चुनोतियों और प्रात्मिताओं के बीच आने वाले पांच साल रामशन यादोजी का बिलासपूर कैसा होगा? मेरा अपना सपना है ये विलासपूर को आने वाले पांच साल में ऐसा कुछ करके जाना चाहता हूँ ताकि काम कर गुजुरू और लोग इस बात को याद रखे कि कैसा मेरा आया था जो इस सहर को चमन बना दिया दन्यवाद रामशन जी तो ये थे रामशन यादो जी महापौर बिलासपूर नगर निगम के और इनकी जो प्रात्मिक्ता हैं जनता की जो प्रात्मिक्ता हैं उससे अलग नहीं है रामशन यादो जी ने भी उन्ही प्रात्मिक्ताओं को सबसे आगे रखा है, सामने रखा है और वो भी चाहते हैं कि बिलासपूर का समुचित विकास हो बिलासपूर में जो मूल भूत समस्या है चाहे वो पानी, सडक, बिजली के हो इसके लावा जो प्रमुख मुद्दे यहां के हैं, वर्पा का मुद्दा शामिल है इसमें शिक्षा की बात हो, चाहे स्वास्त की बात हो, तमाम मुद्दों पर रामशन यादो का फोकस है और वो चाहते हैं कि इसी मुद्दों को लेकर आगे पांस साल वो काम करें और बिलासपूर को एक अलग पहचान दे बिलासपूर को लेकर जनता और नए महापौर की प्रात्मिक्ताओं के बीच नई निगम सरकार के सामने चुनौतिया बहुत है अब देखना होगा आने वाले दिरों में जनता के इन प्रात्मिक्ताओं को कितनी प्रात्मिक्ता मिलती है और शहर का कितना विकास होता है तो आपने देखा किस विश्वास और उमीद के साथ बिलासपूर की जनता ने मेर रामसर्ण यादो और उनकी टीम को शहर का कमान सोपा है कई चुनोतियां हैं जिस पर यदि काम किया गया तो बिलासपूर अपनी एक अलग पहचान बना सकता है अब देखना होगा अपने कारेकाल में मेर रामसर्ण यादो और उनकी टीम किस तरह काम करती है और जनता से किये वादे कितने पूरे होते है कमरमेन नरेन मारकंडे के साथ जितेंदर थवाईत आईवीशू 24 बिलासपूर